हेलो फ्रेंड्स मोनोट्रेल अकेडमी में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं control and coordination in animal ठीक है? So friends control and coordination class tenth में भी आपने डिस्कस किया होगा, ठीक है? तो इसमें क्या होता है कि जब आप किसी हॉट चीज को, किसी गर्म चीज को टच करते हैं, ठीक है? तो क्या होता है कि आपका जो हाथ है, उस बर्तन से, वो जो बर्तन है, उससे आप बिल्कुल पीछे कर लेते हो। सो, यहाँ पर आपको क्या होता है? जब आप किसी बर्तन को टच करते हो तो आपको गर्म लगता है, महसूस होता है कि हाँ भाई ये चीज गर्म है। तो आप क्या करते हो, आपको लगेगा कि हाँ नहीं, आपको चोट लग सकती है, आपको जलन हो सकती है, तो आप उसे बैक कर लेते हो, ठीक है। सो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपको ऐसा एहसास होता है कि आप जो छू रहे हैं वह बहुत गर्म है, तभी तो आप उसे पीछे कर रहे हैं अपने हाथों को। और आपको ऐसा फील होगा कि आपका कुछ नुकसान हो रहा है, मतलब कि आपको कोई चोट लग सकती है, कोई जलन हो रही है, या फिर आपका कोई डैमेज हो रहा है, आपका कोई पार्ट डैमेज हो रहा है, तो आप उसे पीछे कर लेंगे, मतलब खुद को इंजरी ना हो इसलिए आप खुद को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो ये जो चीजें हैं कितनी देर में हो रही है, कुछ चंद सेकंड में। जैसे आपने गर्म चीज को टच किया तुरंत हटा लिया, तो ये कुछ सेकंड्स में ये जो हो रहा है, ठीक है, ये बहुत बहुत ही कम सेकंड्स के अंदर ये जो जितनी भी चीजें हो रही हैं बहुत कम सेकंड में हो रही हैं। और जब आपने पढ़ा होगा कि आपको भी पता होना चाहिए कि ये एनिमल्स में एंड प्लांट्स में भी किस तरीके से होते हैं। तो ये माध्यम किसके माध्यम से होता है फ्रेंड्स, हम इसमें यह डिस्कस करने वाले हैं। जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है वो किस तरीके से एनिमल्स में होते हैं। सो ये हमारे बॉडी के अंदर कुछ न्यूरॉन्स होती हैं, ठीक है। जो न्यूरॉन्स होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे हॉर्मोन्स को, जिसको हम तंत्रिका तंत्र कहते हैं, ये जो प्रक्रियाएं होती हैं, जो भी चीजें हो रही हैं, प्रक्रियाएं हो रही हैं, तंत्रिका तंत्र शरीर के भीतर जो होता है, हमारी बॉडी के अंदर जो हॉर्मोन्स होते हैं उसको नियंत्रित करता है, ठीक है। और इससे जो भी प्रतिक्रिया मिलती है, यानी जो भी रिएक्शन होता है वो उस पर काम करती है, ठीक है। सो फ्रेंड्स इसके अंदर क्या होगा कि जो न्यूरॉन्स होते हैं, basically the neurons from the basis of the functional as well as the structural unit of the nervous system. तो हमारा जो न्यूरॉन्स है वो हमारा स्ट्रक्चरल यूनिट है किसका, नर्वस सिस्टम का। So the main job of this neurons is to receive the external stimuli and then send it to the brain. अब क्या करता है न्यूरॉन्स, एक्सटर्नल जो स्टिमुलिटी है, स्टिमुली है, जो बाहर की जो चीजें हो रही हैं, सपोज कीजिए कि आपने किसी गर्म चीज को टच किया, तो वो जो मैसेज है नर्वस सिस्टम क्या है, नर्वस सिस्टम तक पहुंचाना, वो उसका न्यूरॉन्स का वर्क है, ठीक है? So that the brain in turns can read those signals and directly them to the necessary necessary part of the body and take proper action. तो क्या करता है, जो न्यूरॉन्स होते हैं वो क्या करता है, सिग्नल को भेजता है और डायरेक्टली जो नेसेसरी है वहाँ पर जो भी एक्शन लेना है बॉडी पार्ट वो एक्शन लेती है। एग्ज़ाम्पल में हम कह सकते हैं when you touch something really hot, अगर आप किसी बहुत ही हॉट चीज को, गर्म चीज को टच कर रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, जो न्यूरॉन्स है वो आपके इस मैसेज को ट्रांसमिट करेगा ब्रेन में, ठीक है। तो क्या होगा, जो आप टच कर रहे हैं वो हॉट है तो ये मैसेज सेंड होगा और आपका हाथ पीछे हो जाएगा, ठीक है। वहाँ से मैसेज आएगा कि आपको अपने हैंड पीछे लेना है। सो, ये किसका काम है, इमीडिएटली एक्शन लेना। ये न्यूरॉन्स क्या करते हैं, मैसेज कन्वे करने का काम करते हैं। So this transfer of message take place through electrical impulses which move throughout the body through nerves fibres. तो नर्व्स फाइबर्स के थ्रू भी हमारी बॉडी को मैसेज पहुंचाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना एक चैन बनी हुई है, ठीक है, चैन इन द सेंस कि आप कुछ वर्क कर रहे हो, आपने किसी चीज को टच किया, आपको नहीं पता कि ये गर्म है या ठंडी है, ठीक है, आप उसको टच कर रहे हैं, आपकी बॉडी के अंदर कई ऐसे फाइबर्स हैं जो न्यूरॉन्स होते हैं वो एक दूसरे से अटैच होते हैं, ठीक है, फाइबर्स जैसे, ठीक है, जैसे फाइबर्स एक दूसरे से अटैच होते हैं। तो वो क्या करते हैं, कुछ माइन्यूट सेकेंड्स में ही ब्रेन को मैसेज देते हैं कि हाँ ये चीज है, ये गर्म है, हमें अपना हाथ पीछे लेना है, तो हम अपना हाथ चंद सेकेंड्स में पीछे ले लेते हैं, ठीक है। तो ये जो मैसेज जाता है ये हमारे न्यूरॉन्स के थ्रू जाता है, ठीक है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम देख सकते हो आप, यहाँ पर एक्सोन टर्मिनल है। सो जो आप ये पिक्चर देख रहे हैं, नर्व्स जो है इसकी जो एंडिंग है, आप एंडिंग देख सकते हो इसकी। So this nerve ending tips आप देख सकते हो किस तरह से स्पेलाइज ये इस तरीके से है जो सेंस ऑर्गन्स होती हैं। लाइक आपने देखी हो हमारे जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो कुछ इस तरीके से होती हैं। और डायग्राम आप देख रहे हो कि ये जो तंत्रिका तंत्र आपके न्यूरॉन्स है जो है, ठीक है, न्यूरॉन्स जो होते हैं वो एक दूसरे से अटैच होते हैं। ये जो एक्सोन टर्मिनल है और ये डेंड्राइट्स जो आप देख रहे हैं और ये न्यूक्लियस सेंटर में सोमा है, एक्सोन होते हैं, ये माइलिन स्नैथ है and the node of Ranvier and Schwann cells. So ये क्या होते हैं, एक दूसरे से अटैच होते हैं, जो इनकी अटैचमेंट होती है, एक नर्व्स दूसरे नर्व से जब जुड़ी होती हैं तो वहाँ पर एक स्पेस होता है, ठीक है? तो वहाँ पर एक जो गैप होता है, उसको हम स्नैप्स बोलते हैं। स्नैप्स का वर्क क्या होता है? स्नैप्स का वर्क ये होता है कि वो क्या करता है, जो मैसेज है, मैसेज को लेता है और दूसरे न्यूरॉन्स तक उसे पहुंचाता है। और वो क्या होता है, ऐसे ही सारे चेन बनी रहती है और वो जाती है सीधा ब्रेन के पास, ठीक है? सो जो ये वर्क चल रहा है फ्रेंड्स, ये एक इलेक्ट्रिक वर्क है, बहुत ही स्पीड से, बहुत तेजी से चल रहा है। सो जो हमारा कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के अंदर हमारा यही है कि जो हमारा सिस्टम है वो एक इलेक्ट्रिकल वर्क करता है। Electrical work in the sense कि आप जो काम कर रहे हैं कितनी तेजी से, कितनी स्पीड के साथ, कितने आ, मतलब एक ग्रुप ऑफ जो चेन होता है उसमें वर्क कर रहा है। कि आप देख सकते हैं कि जो एक चीज है वो एक दूसरे के साथ अटैच होके कितनी फास्टली वर्क कर रही है, ठीक है। चंद सेकंड्स में, माइनर सेकंड्स में कैसे मैसेज कन्वे हो रहे हैं और कैसे उनका रिवर्ट आ रहा है, ठीक है। जैसे कि सपोज कीजिए मुझे अपने फिंगर मूव करने हैं, ठीक है, तो मैं जस्ट इमेजिन करूँगी कि मुझे ये वाला फिंगर मूव करना है, उसमें इमेजिन करने में और फिंगर मूव करने में जरा सी भी देरी नहीं है, कुछ सेकंड भी नहीं है, ठीक है। तो ये जो मूवमेंट होती है ये किसकी वजह से होती है, किसकी वजह से हम ये अपने जो गर्म चीजें हैं, ठंडी चीजें हैं, या फिर कई सारी ऐसी चीजें हैं जिसको हम पहचान सकते हैं, वो हमारा नर्व्स, जो हमारा न्यूरॉन्स है उसके थ्रू ये मैसेज जो कन्वे हो रहा है उसके थ्रू हम पहचान सकते हैं कि हम किस तरीके से कौन सी चीज टच कर रहे हैं, ठीक है। सो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के अंदर एनिमल्स के अंदर भी कुछ ऐसे ही सेंस होते हैं, इलेक्ट्रिकल चीजें होती हैं जो उनको मैसेज कन्वे करने में हेल्प करती हैं, ठीक है। उनको भी यही पता चलता है कि हाँ, कुछ एनिमल्स के सेंस इतने ज्यादा तेज होते हैं कि उनको पहले से ही पता चल जाता है कि क्या चीज है क्या चीज नहीं है, ठीक है। तो काफी सारे एनिमल्स के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, आपने देखा होगा कि कैसे जो एनिमल्स होते हैं उनके अंदर ऐसी भी सेंस होती है कि कोई भी अगर चीज होने वाली है या फिर कोई आपदा होने वाली है या कोई नेचुरल कोई चीज होने वाली है तो उनको पहले से आभास हो जाता है कि हाँ ये चीजें होंगी। तो बेसिकली ह्यूमंस में ऐसा नहीं होता है, काफी कम ह्यूमंस होते हैं जिनके अंदर ऐसा ऐसा फील होता है, ठीक है। सो एनिमल्स में काफी कुछ ऐसे हैं। तो हमारा जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन है बेसिकली इस बेस पे है कि सिर्फ ह्यूमंस को ही नहीं एनिमल्स को भी पता होता है कि ये चीज गर्म है, ये चीज ठंडी है, ठीक है। उनके अंदर भी सेंसेस होती हैं और न्यूरॉन्स होते हैं जो उनको बताते हैं कि हाँ ये चीज गर्म है, आपको इससे दूर रहना है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर खतरा है, यहाँ पे आपको दूर रहना है। सो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में हमारा इतना ही था। अगर इसके और भी आपको टॉपिक्स पढ़ने हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपने टॉपिक्स लिख सकते हो फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा friends. Thank you so much.